बढ़ते आगे आपको बता दें कि हिमाचल की सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार को कार्यभार संभाले हुए 100 दिन पूरे हो चुके हैं। प्रदेश में 8 दिसंबर 2022 को चुनावी नतीजे आए थे। हिमाचल की जनता ने पांच साल में सरकार बदलने का रिवाज कायम रखा और कांग्रेस हाईकमान ने सुखविंदर सिंह सुक्खू के सर पर सत्ता का ताज रख दिया था। वहीं इसी पर हिमाचल के पूर्व सीएम Jairam Thakur ने खबर फास्ट के साथ खास बातचीत कर अपनी प्रतिक्रिया दी है।
हिमाचल प्रदेश में सुखविंदर सिंह सुक्खू की सरकार को 100 दिन पूरे हो गए। इस 100 दिन को कैसे देखते हैं Jairam Thakur, जो कि हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं और मौजूदा नेता प्रतिपक्ष का भूमिका निभाते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार बहुत सारी बातें भी कहते हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू की सरकार को लेकर। चलिए उनसे ही जानते हैं कि इन 100 दिनों को कैसे देखते हैं। आ, सर, 100 दिन पूरे हो गए, सुखविंदर सिंह सुक्खू लगातार कह रहे हैं कि हिमाचल के लिए वो हर वो बेहतर काम कर रहे हैं जो वो कर सकते हैं, क्योंकि मौजूदा जो परिस्थिति है वो उनको आर्थिक रूप से सहयोग नहीं कर रही है, फिर भी वो चाहते हैं कि हिमाचल का डेवलपमेंट हो। मेरा सीधा सवाल आपसे ये कि क्या आप ये चीज़ मुख्यमंत्री रहते हुए नहीं चाहते थे कि डेवलपमेंट हो, वो ये दावे क्यों करते हैं?
देखिए, ऐसा कि नई सरकार बनी है, थोड़े वक्त के लिए जोश होता है स्वाभाविक रूप से। अभी वो जोश की बातें कर रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अब सौ दिन के बाद जब ये कार्यकाल सौ दिन का पूरा हो गया उनका, अब जोश के बजाय होश में आके काम करना चाहिए, व्यवहारिक चीज़ें कहनी चाहिए, सोचनी चाहिए। अभी सौ दिन के इस कार्यकाल में अभी चार कदम भी सरकार नहीं चल पाई है आगे के लिए। करना क्या है? अभी वो पिछले सरकार के जो काम किए हैं उन पर रोक लगा करके बैठी हुई है, डिनोटिफिकेशन कर रही है इंस्टीट्यूशंस की, और इसी में उनका वक्त बीत गया। और मेरा ये मानना है कि किसी भी सरकार को अगर, किसी भी पार्टी को अगर जनमत मिलता है तो पहला दायित्व उनको, उनका यही बनता है कि वो आगे बढ़ करके लोगों ने जो उम्मीद उनसे रखी है उस उम्मीद के मुताबिक काम करना शुरू करें। और ऐसे में उल्टा हिमाचल प्रदेश में देखने को मिल रहा है कि सौ दिन के कार्यकाल में ऐसी इतनी सारी भयंकर गलतियां उनसे हुई हैं अपने कामकाज में, जिसके कारण सौ दिन में ही लोग सड़कों पर, चौक पर, चौराहे पर निकल पड़े सरकार के खिलाफ, जो होता नहीं था अभी तक। इसलिए उनको आकलन करना है। सौ दिन निकल गए उनकी सरकार के, सौ दिन कम हो गए, मैं ये कहूँगा। और आने वाले समय में ये दौर कब तक चलेगा, इस पर बहुत बड़ा प्रश्न हिमाचल प्रदेश में लोग खड़ा कर चुके हैं।
सर, अगर बात करें तो पिछले दिनों बजट पेश किया गया हिमाचल का और साफ तौर पर बजट में भी उन्होंने बहुत सारी ऐसी बात बोली या फिर हिमाचल के डेवलपमेंट को लेकर बहुत सारी घोषणाएं की और ये भी कहा कि आर्थिक पक्ष मजबूत नहीं है लेकिन हमारे हौसलों में बहुत जान है और हम चाहेंगे कि हम उन हौसलों के दम पर हिमाचल का डेवलपमेंट करें। क्या हौसलों के दम पर डेवलपमेंट हो जाता है, पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ती?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसा हौसला जिसमें कोई विज़न हो तब तो समझ में आता है। एक रूटीन की चीज़, एक जो आज की ऐसी चीज़ नहीं रह गई है। ग्रीन हिमाचल की बात कह रहे हैं, ग्रीन एनर्जी के बारे में पूरा देश कहाँ से कहाँ पहुँच गया है, देश आगे बढ़ रहा है, जोर से बढ़ रहा है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ग्रीन एनर्जी के बारे में एक बार नहीं अनेकों बार अपनी बात कह चुके हैं, लेकिन हिमाचल में उनको लग रहा कि ग्रीन ग्रीन एनर्जी के बारे में मैंने शुरुआत की है, मैं पहला आदमी हूँ और मेरे से ये शुरुआत हुई है, वो सोचना गलत है। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि जो इंसेंटिव केंद्र सरकार ने आपके बजट में प्रोविज़न में डाले हैं ग्रीन एनर्जी को प्रमोट करने के लिए, उन्हीं का जिक्र वो कर रहे हैं कि हम दे रहे हैं। योजनाएं केंद्र की है, इंसेंटिव केंद्र के हैं, सब्सिडी केंद्र की, लेकिन उसके बावजूद हिमाचल के बजट में उनका जिक्र करना उचित नहीं। अगर करना है तो उसमें एक बात तो उनको कहनी चाहिए कि हम केंद्र सरकार के आभारी हैं, एक शब्द केंद्र सरकार के बारे में नहीं, जबकि केंद्र विभिन्न योजनाओं के माध्यम से हिमाचल प्रदेश में अट्ठारह हजार करोड़ रुपए का अपना योगदान दे रहे हैं, सहयोग दे रहे हैं। छोटा सा प्रदेश अठारह हजार करोड़ रुपए का कंट्रीब्यूशन केंद्र सरकार की ओर से, उसके बावजूद एक शब्द धन्यवाद का नहीं। तो इतनी इतनी भी क्या बोल, जिसको कह सकता हूँ मैं संकीर्णता सोचने की, वो उचित नहीं है।
सर, लेकिन लगातार वो ये भी कह रहे हैं कि पिछली जो सरकार थी, यानी कि आपकी सरकार, उन्होंने उन पर आर्थिक बोझ जो है, कर्ज जो है वो बढ़ा दिया है, राज्य पे बहुत सारा कर्ज है और इसी वजह से जिस तरीके से डेवलपमेंट प्लान होना चाहिए या फिर विजन होना चाहिए सरकार का, वो नहीं है। ये साफ तौर पर वो बहुत बार कहते हुए नजर आते हैं।
देखिए, वो ऐसा हमेशा वही तो एक बात कह रहा हूँ मैं, मुख्यमंत्री के बतौर उनको कुछ कहना है कि पिछले सरकार ने कुछ नहीं किया। हमारा वोट शेयर का डिफरेंस 0.9 परसेंट का है, मामूली सा अंतर है हिमाचल प्रदेश में वोट शेयर का अगर हम बात करें। ठीक है, आपके विधायक ज़्यादा आ गए, उस कारण से अब सरकार बन गई और लोकतंत्र में इस सारी चीज़ का हम भी सम्मान करते हैं। एक लोकतांत्रिक व्यवस्था है, जिसको जनमत ज़्यादा मिला है, जिसको बहुमत मिला है, उसके उसकी सरकार बनती है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हिमाचल प्रदेश में एक तरफा फैसला है, इसलिए उनको सजग होना चाहिए, गंभीरता से सारी चीज़ों को सोचना चाहिए। और सौ दिन के इस कार्यकाल में अभी तक पूरे हिमाचल प्रदेश में निराशा का माहौल है, रोष और आक्रोश सड़कों पर दिख रहा है और ये कभी देखने को मिलता नहीं आज से पहले कि सौ दिन के कार्यकाल में ही लोग सड़कों पर आ जाएं, ये पहली बार देखने को मिल रहा है।
सर, सामने शिमला में भी चुनाव होने हैं, नगर निगम के चुनाव हैं। अगर बात करें तो विधानसभा चुनाव के बाद पहला चुनाव होगा, उसके लिए क्या तैयारियां हैं? क्या कुछ ऐसा विशेष प्लान या कोई ऐसा प्लान जो आप शॉर्ट आउट कर रहे हैं जहां आप लोगों के बहुमत को अपनी ओर ज्यादा से ज्यादा मोड़ पाए?
देखिए, शिमला कॉरपोरेशन के चुनाव को वो सरकार के माध्यम से प्रभावित करने की कोशिश कर रहे हैं।
डिलिमिटेशन हुई और डिलिमिटेशन की प्रोसेस में 41 वार्ड्स बने और इन्होंने उसको 41 को 34 बनाने का निर्णय कर लिया। और उसके बाद दूसरा उनका एक टारगेट और ये है कि कि जो वोट वहाँ पर शिमला में बने हैं उसमें बाहर के लोगों के थोक में वोट बनाए जाए। वो उसे एक अंदाज़ा लगा सकते हैं आसानी से कि वो क्या करना चाह रहे हैं। ऐसे लोगों का वोट बना दे वो कांग्रेस पार्टी को सपोर्ट करे। मुझे लगता है कि सरकार बनने के बाद ठीक है ये चुनाव होगा, लेकिन जिस तरह से कांग्रेस की सरकार अपना ऐसा ऐसा महसूस करती कि उनको जनमत मिलना, तो डरे किस बात से? ये सारी चीज़ें किस लिए कर रहे हैं? तो ये डर होना नहीं चाहिए था उनको। तो ऐसे में बहुत बड़ा एक एक प्रश्न चिन्ह अपने कामकाज करने के तरीके पर उन्होंने खड़ा किया है।
तो सर, कामकाज करने के तरीके को 10 में से कितना नंबर देंगे अगर देना हुआ तो?
देखिए, मैं तो अभी तक कोई नंबर देने की स्थिति में बनी, हालांकि हम सोच रहे थे कि सरकार नहीं बनी है इसके बारे में अभी ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए, लेकिन हमको अविवश होकर के बोलना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि काम करने का तरीका ही ठीक नहीं है।
सर, गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात करने वाले हैं आप, तो कोई विशेष मुद्दा जिसको लेकर आज आप दिल्ली में पहुंचे और उनसे मुलाकात करेंगे?
विशेष कुछ ज़्यादा नहीं है, शिष्टाचार के नाते भेंट है और मैं लीडर ऑफ अपोजिशन बनने के पश्चात उनसे मिल नहीं पाया था क्योंकि चुनाव का दौर चला हुआ था, चुनाव में व्यस्तताएं थी उनकी। अभी मैं मिलने आ रहा हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you, thank you.
तो ये थे हमारे साथ बात करने के लिए हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और मौजूदा नेता प्रतिपक्ष Jairam Thakur, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि जिस तरीके से हिमाचल में सुखविंदर सिंह सुक्खू की सरकार काम कर रही है वो काफ़ी निराशाजनक है। उनको पिछली सरकारों पर दोष न लगाते हुए अपना कामकाज बेहतर करना चाहिए। नई दिल्ली से कैमरा पर्सन रोहन के साथ मैं प्रियंका राय, खबर फास्ट।